हेलो टू एवरीवन, जय हिंद स्टूडेंट्स। तो एक सवाल जो बार बार मुझे पूछा जा रहा है कि सर मैं CDS, AFCAT, CAPF assistant commandant 2024 की तैयारी करना चाहता हूं, तो सर क्या मैं इस तीनों एग्जाम की एक साथ तैयारी कर सकता हूं, राइट? और अगर मैं, अगर ऐसा पॉसिबल है, क्या ये मेरा सही आइडिया है, तो सर मैं Kaise Karu? और एंड में मैं बच्चों आपको एक Good News भी दूंगा जिसके बेसिस पे आपको जो है अच्छे से तैयारी करने में मदद मिलेगी, राइट? तो पहली बात तो है कि जितना भी एस्पिरेंट होता है जो CDS, AFCAT, CAPF, AC का है, उसकी अगर हम लोग बात करें तो जो इंटेंशन है वो इंटेंशन होती है to wear the uniform, right? Uniform को वेयर करने की उनकी इंटेंशन है और यूनिफॉर्म भी वो होनी चाहिए जिसमें स्टार्स लगे हों, राइट? अगर मैं गलत बोल रहा हूं तो आप बिल्कुल मुझे गलत बोल सकते हैं कमेंट सेक्शन में, लेकिन जो स्टार्स वाली यूनिफॉर्म है उसका चार्म कुछ और होता है और अगर आपका वो लक्ष्य है तो डेफिनेटली उस लक्ष्य की तरफ जो है आपको बढ़ना चाहिए, है ना। तो अब ऐसा है कि स्टूडेंट्स CDS, AFCAT, CAPF की बात की जाए तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं इनके बेसिक डिटेल्स के बारे में, इनके बेसिक डिटेल्स के बारे में। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आप मान लीजिए आप, आ, CDS की बात करते हैं तो बच्चों CDS जो है वो कंबाइंड डिफेंस एग्जाम है, सर्विसेज एग्जाम है, जो कि साल में दो बार होता है। दो बार मतलब CDS 1 एंड CDS 2। अब जो CDS 1 2024 है उसके अंदर जो आपकी नोटिफिकेशन डेट है बच्चों, that will be second November 2023। Second November 2023 को आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी। आपको मैं एग्जाम डेट भी बता सकता हूं, लेकिन उसका कोई तुक नहीं बैठता। क्यों नहीं बैठता? क्योंकि मैंने खुद ये एग्जाम सारे क्रैक किए हैं और मैंने बच्चों के साथ जितने भी बच्चे हैं जो सिलेक्ट होते हैं उनके साथ मेरा बहुत अच्छा तालमेल है। तो मैंने यही एक निष्कर्ष निकाला है स्टूडेंट्स कि एग्जाम की तैयारी होती है नोटिफिकेशन से पहले की। नोटिफिकेशन के बाद तो सबके सब आ जाते हैं भाई, भीड़ आ जाती है, आपको उस पर ध्यान नहीं देना। आपको मेक श्योर करना है कि नोटिफिकेशन से पहले ही आप एग्जाम का सिलेबस सारा तैयार कर लें, सो that उसके बाद जो है आप सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करेंगे। जब सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करेंगे फिर देखना एग्जाम क्यों नहीं क्रैक होता। तो स्टूडेंट्स यही टॉपर्स की भी स्ट्रैटेजी होती है दैट दे मेक श्योर कि वो एग्जाम से पहले पूरा प्रॉपर रिवीजन कर ले और इस डेट से पहले पहले उनका आ, पूरा का पूरा सिलेबस खत्म हो जाए, राइट। अब देखिए तो CDS 1 जो है सेकेंड नवंबर को आ रहा है, तो आपके पास कितना वक्त है? अभी अगस्त चल रहा है और अगस्त जो है खत्म होने को ही है अगर देखा जाए तो। अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, तो नवंबर मतलब आप देख के चलिए कि आपके पास ढाई महीने बचे हैं टू मेक श्योर कि आप CDS की तैयारी शुरू कर दें। ढाई महीने, इससे ज्यादा टाइम नहीं है, है ना। अब देखिए जो आपका CAPF असिस्टेंट कमांडेंट का एग्जाम होता है वो आपका साल में सिर्फ एक बार आता है। लेकिन इस एग्जाम के अंदर भी आप एक ऑफिसर बनते हैं, तीन स्टार्स आपके कंधे पे होते हैं और 130 140 जो जवान होते हैं कांस्टेबल से लेके इंस्पेक्टर रैंक तक के, वो आपके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, आपके ऑर्डर्स को मानते हैं। तो ये भी एग्जाम जो है बच्चों, ये यूपीएससी लेता है, ये भी एग्जाम यूपीएससी लेता है। ये साल में एक बार होता है, वैकेंसी ठीक ठाक होती है। जैसे इस बार जो है 300 प्लस वैकेंसी थी 2023 में, इस बार भी 24 का महीना है, 24 का साल है, इलेक्शंस ईयर्स है, तो शायद वैकेंसीज अच्छी है। तो ये जो है वो ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को नोटिफिकेशन आएगा। तो बच्चों ये जो एग्जाम होता है इन तीनों एग्जाम में थोड़ा टफ होता है और इसका प्रोसेस में भी थोड़ा सा अलग डिफरेंस होता है, बट preparation या स्ट्रैटेजी आपकी सेम होनी चाहिए। तो ये जो एग्जाम है, इस एग्जाम को मैं सच बताऊं, अभी रिजल्ट आया, जितने भी टॉपर्स से बात की, मैंने खुद एग्जाम को क्रैक किया है। तो बच्चों कम से कम एक साल आपको चाहिए, एक साल तबीयत से चाहिए, तब जाके इस एग्जाम की जो है अच्छे से वो फीलिंग आती है कि भैया एग्जाम के लिए हम लोग रेडी हैं। ठीक है। Next is your AFCAT exam, air force common admission test. ये AFCAT एग्जाम जो होता है एयरफोर्स में जाने के लिए होता है और AFCAT 1 जो है ये साल में दो बार होता है। सो दो बार होगा, AFCAT 1, AFCAT 2 होगा। AFCAT 1 जो एग्जाम है वो 2024 का फरवरी 2024 के महीने में आपको देखने को मिलेगा। सो AFCAT का एग्जाम फेब में होगा, फेब में नोटिफिकेशन आएगा, उसके एक डेढ़ महीने के बाद ही इसका एग्जाम हो जाता है और प्रोसेस बड़ी तेज होती है। अगर आप तीनों एग्जाम के 2024 के टारगेट को कर रहे हैं और आप ग्रेजुएशन थर्ड ईयर में है या फिर आप ग्रेजुएशन कर चुके हैं सेकेंड ईयर में है, तो आप सभी को बच्चों आज से तैयारी कर देनी चाहिए, क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि बेटा छः महीने तो इन एग्जाम्स को तैयार करने में चाहिए ही चाहिए, है ना। तो सिक्स मंथ्स अगर आप पूरी तबीयत से इन एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो डेफिनेटली आपके अंदर से वो कॉन्फिडेंस ज़रूर आएगा कि मैं अब एग्जाम के लिए क्रैक करने के लिए तैयार हूं। अब देखिए इस, इन एग्जाम्स का नोटिफिकेशन देख लिया। अब एक और चीज़ जो मैं आपको बताता हूं, फिर उसके बाद बात करेंगे कि आप तैयारी कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। नाउ देखिए ऐसा है कि CDS एग्जाम का अगर सिलेबस देखें, सब्जेक्ट्स को तोड़ें तो तीन सब्जेक्ट्स पूछे जाते हैं, एक इंग्लिश, एक मैथ और एक जनरल नॉलेज। अगर CAPF के एग्जाम की बात करें तो यहां पर कितने सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, थोड़े से एक्स्ट्रा, जैसे कि जनरल स्टडीज हो गया, जनरल स्टडीज मतलब जीके, जनरल नॉलेज, यहां पर भी मैथ्स है, यहां पर भी रीजनिंग है, यहां पर सब्जेक्टिव एक पेपर आता है जिसे हम इंग्लिश कहते हैं। इंग्लिश में आपको ऐसे रिपोर्ट आर्ग्यूमेंट लिखने होते हैं, तो थोड़ा सा ये डिफरेंट आ जाता है। ये सारे एग्जाम्स में आ, जो CAPF का एग्जाम है उसमें आपको पेपर टू आता है, उस पेपर टू में सब्जेक्टिव होता है, मतलब लिखना पड़ता है, बस यही डिफरेंस है, बाकी सारे एग्जाम्स का लगभग सिमिलर ही हिसाब किताब होगा। और third is AFCAT exam. AFCAT exam में क्या आता है? चार subject, GK, maths, English and reasoning, चार सब्जेक्ट। अब बच्चों अगर हम लोग देखें और ध्यान से देखें तो हमें इतना समझ आ गया कि यार ये जो सिलेबस है, इस सिलेबस में ऑलमोस्ट हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड चीजें ओवरलैपिंग है। आप बोलेंगे सर ऐसे कैसे सर ओवरलैपिंग है? आप बताइए सर कि यहाँ पे CDS के अंदर आपका इंग्लिश है, मैथ्स है, जीएस है, ठीक है, जनरल स्टडीज, जनरल स्टडीज मतलब जीके। CAPF के अंदर तो सर ये सब्जेक्टिव इंग्लिश आ गई है ना, ये आ गई आपकी। और सर CAPF के अंदर तो रीजनिंग नहीं है, रीजनिंग आती है, इसमें तो रीजनिंग नहीं आती है। लेकिन बच्चों अगर आपने ये तीनों एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, राइट, तो चार सब्जेक्ट तो कंफर्म है कि आपके एक जगह दूसरी जगह पूछे जाएँगे। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको अभी दोबारा से समझाता हूँ। CDS में क्या है, इंग्लिश हो गई, मैथ्स हो गई, जीएस हो गई, तो ये हो गया। तो जीएस, मैथ्स एंड आपका इंग्लिश। अब इंग्लिश कौन सी English? Subjective English. Subjective English में बच्चों आपको रिपोर्ट, आर्ग्यूमेंट एंड ऐसे तो लिखने हैं, लेकिन at the same time grammar भी पूछी जाती है, जो ग्रामर यहाँ पे आती है, इस इंग्लिश में आती है। तो कहीं ना कहीं ये वाली इंग्लिश इस इंग्लिश के साथ कोरिलेट या ओवरलैप करती है, ठीक है, राइट। और इसके साथ अगर आप AFCAT की भी तैयारी कर रहे हैं, आपका जीके तैयार हो गया, आपका मैथ्स हो गया, आपका इंग्लिश हो गया, आपका जो रीजनिंग है वो रीजनिंग इसके साथ तैयार हो गया। तो ऐसा कोई भी सब्जेक्ट स्टूडेंट्स नहीं होगा जिस सब्जेक्ट को आप पढ़ रहे हैं लेकिन उसकी कोई वैल्यू नहीं होगी दूसरे एग्जाम में। आपको गारंटी दे रहा हूं उस सब्जेक्ट की वैल्यू होगी दूसरे एग्जाम में हंड्रेड परसेंट, उस रिटन एग्जाम में ना हो तो आपके एसएसबी में भी होगी। जैसे फॉर एग्जांपल आप CDS की तैयारी कर रहे हैं, आप इंग्लिश मैथ्स जीएस पढ़ रहे हैं, आप AFCAT की तैयारी कर रहे हैं, आप रीजनिंग एक्स्ट्रा पढ़ रहे हैं, तो आप बोलेंगे सर ये रीजनिंग एक्स्ट्रा पढ़नी पड़ रही है, क्या फायदा सर, क्या है? मैं बताता हूं आपको। आप CDS से जाओ एसएसबी या फिर आप AFCAT से जाओ एसएसबी, आप किसी भी रास्ते से जाओ एसएसबी, एसएसबी तो जाना पड़ेगा, तभी आगे रिकमेंडेशन होगी। बच्चों एसएसबी के अंदर जो फर्स्ट डे होता है उसमें आपका ओआईआर होता है। ओआईआर मतलब ऑफिसर्स इंटेलिजेंस रेटिंग टेस्ट। इस ऑफिसर्स इंटेलिजेंस रेटिंग टेस्ट में आपसे रीजनिंग के ही सवाल पूछे जाते हैं, पता है आपको इस चीज के बारे में आप जानते हैं? तो आपसे रीजनिंग के ही सवाल पूछे जाएँगे। तो कहीं ना कहीं ये रीजनिंग आपको एसएसबी में ओआईआर को सॉल्व करने में मदद करेगी। As simple as it is. So बच्चों जितना भी बच्चा है वो समझ चुका है, अब फीलिंग आ चुकी होगी कि भाई आप सारे एग्जाम्स की आप तैयारी कर सकते हैं, करनी चाहिए, राइट। क्योंकि इसका एक और रीजन मैं आपको देता हूं, क्योंकि आपकी एज कितनी होगी, आपकी एज उन्नीस साल होगी। उन्नीस से मैक्सिमम पच्चीस साल तक की एज जो है वो इन तीनों एग्जाम्स में बैठ सकती है।
आप ओटीए लगा लीजिए तो 25 साल हो जाएगा, आप असिस्टेंट कमांडेंट लगा लीजिए तो 25 साल है, आप AFCAT लगा लीजिए तो थोड़ा सा उसमें आ, उसमें 24 से 25 26 साल है, है ना, आ, मतलब 20 से 24, 20 से 26 साल ऐसा कुछ है। तो बच्चों यही एज है जिस एज में अगर आपने तीनों एग्जाम की तैयारी की तो तीनों एग्जाम के प्रोसेस के अंदर जाके किसी ना किसी एक चीज में सिलेक्शन होगा। गगनदीप भारती आपके सामने लाइव एग्जाम्पल है, CDS क्वालिफाई किया, AFCAT क्वालिफाई किया, CAPF क्वालिफाई किया। CDS से थ्रू एसएसबी गए, एसएसबी गए, एसएसबी में आईएमए रिकमेंडेड हो गए और CAPF के थ्रू यूपीएससी इंटरव्यू गए और ऑल इंडिया रैंक 85 आ गया। तो आप वो he is 22 years of age, 22 साल के हैं। तो आपको भी यही अप्रोच लेके ही आगे बढ़ने की जरूरत है बच्चों। समझे आप लोग? इतना क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? डन। अच्छा, अब आप बोलेंगे कि सर ये सब्जेक्ट्स जो है मोटे तौर पे हमें बता दीजिए कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं और किस लेवल की तैयारी हमें करने की ज़रूरत है। अब ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है जो अब मैं आपको बताने वाला हूं, तो प्लीज़ ध्यान से इसको सुनिएगा और तब जाके हम लोग फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है? ध्यान से सुनिएगा। देखिए अब है यहाँ पे, यस, चलिए बात करते हैं इसके बारे में, ठीक है। चलिए इसके बारे में बात करते हैं। देखिए बहुत ध्यान से देखिएगा। फॉर एग्जाम्पल आपके पास जो है CDS है, राइट। अब CDS में आपने क्या करना है, सब्जेक्ट्स कितने हैं, अगर टोटल सारे तीनों एग्जाम्स के सब्जेक्ट्स देखें तो आपके पास आता है इंग्लिश, ठीक है, आपके पास मैथ्स आता है, आपके पास जीएस आता है, आपके पास रीजनिंग आती है, ठीक है, रीजनिंग आपके पास आती है, राइट। चलिए ये चार सब्जेक्ट है ओवरऑल। आप देखिए आपको मैं बता देता हूं लेवल किस किस लेवल का आपने पढ़ाई करनी है, लेवल कौन से लेवल की पढ़ाई आपने करनी है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप इंग्लिश की बात करें तो बच्चों आपने क्या करना है, जो इंग्लिश है वो आपने CDS लेवल की पढ़नी है, CDS लेवल की पढ़नी है, ठीक है। जो CDS में इंग्लिश आती है वो लेवल की आपने CDS लेवल की इंग्लिश पढ़नी है। अगर मैं मैथ्स की बात करूं सो मैथ्स आपने किस लेवल का पढ़ना है, आपने पढ़ना है बेटा किस लेवल का, CDS लेवल का, ठीक है। आपने किस लेवल का पढ़ना है, CDS लेवल का। अगर मैं जनरल स्टडीज की बात करूं बेटा, जनरल स्टडीज की बात करूं तो आपने किस लेवल की पढ़नी है, capf लेवल की, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ रीजनिंग की, तो रीजनिंग आपने किस लेवल की पढ़नी है? AFCAT लेवल की। ये सबसे इजी सिंपलेस्ट तरीके से आपके तीनों एग्जाम्स की preparation का मैंने कंक्लूजन निकाल दिया। बताइए कैसे। देखिए, इंग्लिश का लेवल CDS में सबसे हाईएस्ट पूछा जाता है। अगर आपने CDS लेवल का इंग्लिश पढ़ लिया तो दैट मीन्स आप बाकी दो एग्जाम्स के अंदर जो CDS आ, इंग्लिश आती है वो आप सॉल्व कर सकते हैं। दूसरा है मैथ्स। मैथ्स का लेवल CDS में सबसे हाईएस्ट होता है, तो मैथ्स आपने AFCAT में भी आएगी, इसमें भी आएगी, किसमें आएगी आपकी CAPF में भी। तो मैथ्स का आपने CDS लेवल कर लिया, वो बाकी एग्जाम में आ जाएगा। जनरल स्टडीज जो है वो CAPF में हाईएस्ट लेवल आता है, तो यहाँ पे जो जीएस है आपने अगर कर लिया तो आपका AFCAT जीएस भी हो जाएगा, आपका CDS G, GS भी हो जाएगा। और रीजनिंग आपको सिर्फ AFCAT लेवल की करनी है, बस दैट इज इट. इस फॉर्मूले से चलेंगे तो बहुत बढ़िया तरीके से अपने स्टडी टेबल में लिख लीजिएगा और बहुत बढ़िया तरीके से बहुत कम कंफ्यूजन से, इनफैक्ट कंफ्यूजन होगी ही नहीं कि भैया पता है चार सब्जेक्ट है, चार सब्जेक्ट इस लेवल के पढ़ने हैं, बात खत्म हो गई। Simple simple as it is, right. चलिए, तो ये अगर आपको क्लियर हो गया बेटा, तो अब मैं आपको दोबारा से वहीं पे ले जाता हूं, ठीक है। ये अगर आपको क्लियर हो गया तो अब मैं दोबारा से आपको वहीं पे ले जाता हूं कि भैया क्या आप तैयारी कर सकते हैं, करना चाहते हैं? बिल्कुल आपको करनी चाहिए। This is the best best approach, right. CDS, AFCAT, CAPF तीनों को फोड़ दो, ठीक है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, आपके सामने नोटिफिकेशन डेट्स भी बहुत क्लियर है, वक्त बहुत कम है, आप गारंटी ले लीजिए, आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये दो ढाई तीन महीने कहाँ चले गए। आपकी शुरुआत ही नवंबर से हो रही है, तो आज से शुरू कर दो, नवंबर की तैयारी करो, फिर उसके बाद अप्रैल की, अप्रैल से फिर उसके बाद फेब की, फेब से अप्रैल की, समझे? पूरा साल अपना इन्वेस्ट करो, तब जाके आपको फील आएगी कि यार मेरा एक एग्जाम क्वालिफाई हो गया, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। और इसके अलावा आपके सब्जेक्ट्स जो मैंने आपको बहुत ही आसान तरीके से बता दिए, राइट, इसके अलावा कुछ नहीं है। अब बच्चों, इन तीनों एग्जाम्स की तैयारी करने के लिए मैं आपके लिए एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी लेकर आया हूं। जिस तरीके से मैंने यहां पे आपको सिंप्लीफाई कर दिया आपकी ये इंटीग्रेटेड अप्रोच को, वैसे ही आपको अगर आगे जुड़ना चाहते हैं तो मैं आपको साल का सबसे बड़ा गिफ्ट जो है देने आया हूं। आज़ादी का महोत्सव है और आज़ादी के महोत्सव में हमारा भी कुछ योगदान ज़रूर होना चाहिए, और हमारा ये योगदान है कि हम बहुत सारी क्लासेस आपको देते रहते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पे भी देते हैं, है ना। तो बच्चों, अगर आप चाहते हैं कि एक डेडिकेटेड तैयारी करनी है इसकी CDS, AFCAT, CAPF की तीनों की डेडिकेटेड तैयारी करनी है। तो मैंने आपको अप्रोच बता दी, उस अप्रोच को आपने फॉलो करना है कैसे, वो मैं आपको बताता हूं। बच्चों हमारा ये एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, और वो बेस्ट अपॉर्चुनिटी है डिफेंस ऑफिसर्स महापैक की। जो भी बच्चा आज तक ये कतरा रहा था कि सर सेल्फ स्टडी कर लेंगे, जो भी है जिस हिसाब से भी है, बच्चों आपको सिर्फ कुछ पैसों की इन्वेस्टमेंट करनी है और आपके सामने ये एक बार ऑफिसर महापैक अगर आ गया, डिफेंस ऑफिसर महापैक अगर आ गया स्टूडेंट, तो आपको मैं गारंटी देता हूं कि इस महापैक के द्वारा बहुत बच्चों ने सिलेक्शन लिया है, रिटर्न क्वालिफाई किया है, और आप भी उसी कैटेगरी के अंदर आ सकते हैं, ये मैं आपको गारंटी देता हूं। ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल डिफेंस ऑफिसर्स महापैक है, इस ऑफिसर महापैक में AFCAT, CDS, CAPF assistant commandant 2024 के जितने भी एग्जाम्स होंगे, सारे एग्जाम्स के लाइव कोर्सेज जो होंगे, साल में चाहे हम 10 लाइव कोर्सेज चलाएं, 20 चलाएं, 25 चलाएं, 50 चलाएं, वो सारे लाइव कोर्सेज जो होंगे आपको मिलेंगे। हमने अभी हाल फिलहाल में बूस्टर एमसीक्यू बैचेस भी चलाए थे, जिसमें हमने बच्चों को सिलेबस तो खत्म कराया, बट उन बैचेस के द्वारा हमने उनको जो है एमसीक्यू प्रैक्टिस भी पेड क्लासेस में कराई। ये सारे के सारा ऑफिसर्स महापैक जो है ये बच्चों 12,999 का है, इसकी एक्चुअल एमआरपी इतनी है, राइट। लेकिन हमारा जो कोड लगता है Y588, इस कोड की वजह से आज आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट 79% का डिस्काउंट है। आप अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, वहां पे आप क्या करेंगे, वहां पे कॉइन्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर आप कॉइन्स का इस्तेमाल करेंगे आपको 79 की जगह 80% का discount, number one. Number two point is 2700 पे कर रहे हैं, 2700 से भी कम पे करना पड़ेगा आपको, 2700 से भी कम पे करने की जरूरत पड़ेगी आपको। तो आपने करना क्या है, आपने करना ये है, मैं आपको एक बार डिफेंस ऑफिसर्स महापैक दिखाता हूं। ये आपके जीवन की सबसे अच्छी इन्वेस्टमेंट होगी स्टूडेंट्स, और आप जो है इस इन्वेस्टमेंट के जोर पे आग, आगे अपना वक्त जो है सही मार्ग पे चला के बहुत अच्छा कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अड्डा 247 आप क्लिक कर लीजिए, अड्डा 247 24/7 क्लिक कर लिया, यह आपके सामने आ गया ऑल कोर्सेज, है ना। इस तरीके से लैपटॉप से, डेस्कटॉप से, जहां मर्जी से आप ऑल कोर्सेज सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट कर लेंगे, आप जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं कोड मेरा लगा दीजिएगा Y588, आपको वो 80% का डिस्काउंट मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, अब देखिए ये है डिफेंस, डिफेंस में जाएंगे, ये है बच्चों CDS का भी हमारे पास है अलग कोर्स, CAPF का भी है, AFCAT का भी है, अलग-अलग है। लेकिन बच्चों इस इन अलग-अलग कोर्सेज के अंदर सिर्फ आपको 200-200 रुपए का डिफरेंस देखने को मिलेगा। मतलब CDS का जो कोर्स होगा, अगर डिफेंस महापैक हमारा 2700 का मिल रहा है, CDS आपको 2400 या पच्चीस सौ का मिलेगा। तो आप सिर्फ एक कोर्स जो है वो पच्चीस सौ का ले रहे हैं, यहाँ पे महापैक ही आपको सत्ताईस सौ का मिल रहा है। इससे बढ़िया चीज़ क्या है। डिफेंस महापैक में जाएंगे और ये है आपके पास डिफेंस ऑफिसर्स महापैक। आज बच्चों मैं इसीलिए इतना एम्फोसाइज इसलिए भी कर रहा हूँ क्योंकि रीज़न ये है क्योंकि हर चीज़ बेस्ट है। फॉर एग्जाम्पल आज के दिन आपको 80% का डिस्काउंट प्लस डबल वैलिडिटी भी मिल रही है, मतलब 12 प्लस 12 महीने जो है आप लोग ले सकते हैं इस महापैक को। 12 महीने मतलब चौबीस, चौबीस जो मंथ है वो आपके पास रहेगा। वाई फाइव एट एट जैसे बाय नाउ करेंगे वैसे आप कोड लगा देंगे Y five eight eight, Y five eight eight, और जैसे ही आपने कोड लगा दिया भाई आपसे फिर मुलाकात होगी, आपसे मिलेंगे, बातचीत करेंगे। आपने सीधा पहले एनरोल करना है, फिर उसके बाद हमारे यहाँ पे जो डिफेंस महापैक के अंदर देखिए 900 घंटे प्लस लाइव क्लासेस हैं, टेस्ट सीरीज है 1500 से ज़्यादा, ई बुक्स है 188 से ज़्यादा, मतलब सब कुछ जो है इसी महापैक में मिल जाएगा। आपको कुछ नहीं करना, ठीक है, आपको बस ये तीन हज़ार से कम की इन्वेस्टमेंट करनी है अपने दो सालों के लिए, तीन हज़ार से कम की इन्वेस्टमेंट, बाकी जो करना है कर लो, इस इन्वेस्टमेंट को ज़रूर करो, सब कुछ बहुत अफोर्डेबल मिल रहा है। अब देखिए एक, एक ना एग्जाम क्रैक करने का स्टेप्स होते हैं, जैसे सिलेबस कंप्लीशन हुआ टाइमली, उसके बाद आपका क्या हुआ, टेस्ट, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हुए, टेस्ट सीरीज, मॉक टेस्ट हुए, राइट। इसमें क्या है, लाइव क्लासेस में आपका सिलेबस खत्म, उसके बाद टेस्ट सीरीज में आपके मॉक टेस्ट होंगे, है ना, बहुत सारे टेस्ट होंगे, और ई बुक्स में आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे। तो भाई सब कुछ जो है यहाँ पे मिल रहा है। अब नीचे थोड़ा सा जाएंगे तो यहाँ पे दिख रहा है आपको, क्या दिख रहा है, ये देखिए current live batches, Rafale foundation, foundation selection, Meghdoot, ये सारे बैचेस लाइव चल रहे हैं। आगे आने वाले बैचेस क्या है, अपाचे सिलेक्शन बूस्टर, तो ये सारे बैचेस आपके सामने आगे हैं, है ना। तो ये सब चीज़ें आपको इसी महापैक में मिल रही हैं। All live classes, test series, revision, recorded e books, ये सारी चीज़ें जो हैं आपको इसी के अंदर मिल रही हैं। तो बच्चों अगर आप पढ़ना चाहते हैं मुझसे और बाकी फैकल्टी से, वाई फाइव एट एट कोड लगा देना and wish you all the very best of luck. मिलते हैं इसी इंटीग्रेटेड अप्रोच को फॉलो करने के लिए तैयार रहिए एंड एक नहीं दो या तीन सरकारी नौकरियां जो हैं अपने हाथ में रखिए। थैंक यू एंड जय हिंद।